अगर आप भी iOS 17 बीटा 8 के बेस्ट hidden features जानना चाहते हो तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना। ये मेरे पास है iPhone 13 Pro। अगर आप iPhone 13 सीरीज़ में जो भी नए फीचर्स आए हैं या फिर जिस किसी भी iPhone में iOS 17 इंस्टॉल हो सकता है उसमें सारे के सारे जो फीचर्स आए हैं इस वीडियो में आपको उनकी एक्सप्लेनेशन देखने को मिलेगी। सो गाइस, इस वीडियो को शुरू करते हैं। आप देख सकते हो ये मेरे पास iPhone 13 Pro वाला मॉडल है और इसको इंस्टॉल किए हुए बीटा 8 को मैंने कल इंस्टॉल किया है और दोस्तों iOS 17 मैं काफ़ी देर से इसमें यूज़ कर रहा हूँ। सो मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से इसकी परफॉर्मेंस निकल के आई है और नए फीचर्स क्या हैं। सो, दोस्तों परफॉर्मेंस वाइज बैटरी हेल्थ में काफ़ी इंप्रूवमेंट है। सो, यहाँ पर आप देख सकते हो बैटरी मेरी 85% हेल्थ वाली है और परफॉर्मेंस में मुझे कोई लैग या स्टटर वगैरह देखने को नहीं मिले। नेटवर्क वाइज भी ठीक है, चल रहा है मेरा आईफोन, मुझे ड्रॉप वगैरह नेटवर्क कनेक्शन कोई ऐसा कंसर्न नहीं है उनसे। सो, अब बात करते हैं फीचर्स की। Tons of great new features देखने को मिलते हैं। सबसे दो बड़े वाले फीचर्स जो मुझे सबसे ज़्यादा पसंद आए वो हैं सबसे पहला नेम ड्रॉप या एयर ड्रॉप का फीचर, जिससे हम एक दूसरे के कॉन्टैक्ट कार्ड को शेयर कर सकते हैं। लेट एज्यूम मेरा कोई बंदा नॉन मिल गया मेरे को, मुझे उससे अपना कॉन्टैक्ट कार्ड शेयर करना है, तो दोस्तों मैं सिंपली अपने आईफोन्स को एक दूसरे के साथ ऐसे टैप करेंगे तो हमारे जो नंबर्स हैं ना वो एक्सचेंज हो जाएंगे। सो, इससे मैं शेयर करके अपने नंबर्स को एक्सचेंज कर सकता हूँ। क्या सिंपल बढ़िया चीज़ है। और इसके साथ साथ जो दोस्तों एनिमेशन है ना वो भी बहुत सुंदर है जो मैंने आपको दिखाई, और वाइब्रेशंस भी देखने को मिलती हैं बहुत सुंदर वाली। उसके उसी के साथ साथ अगर हमें मान लो कोई फ़ोटो शेयर करनी है ना, सो हम सिंपली पहले ऐसे करके इस, इसे फ़ोन को सिलेक्ट करते थे और फिर फ़ोटो वगैरह शेयर करते थे। लेकिन दोस्तों अब हमें सिंपली कोई भी इसे सेलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, हम जस्ट ऐसे फ़ोन को टैप करेंगे तो हमारा जो फ़ोटो है ना वो शेयर हो जाएगा। कुछ इस तरीके से फ़ोटो हम इधर एक्सेप्ट कर पाएंगे सिंपल वे में। That's it. ये दो फीचर्स एयर ड्रॉप का और नेम ड्रॉप का मुझे बहुत ही शानदार लगा। नेक्स्ट जो तगड़े वाला फीचर है बहुत ही शानदार वाला, वो है स्टैंड बाय का मोड। दोस्तों ये स्टैंड बाय का मोड काम कैसे करता है, इसके लिए आपको किसी स्टैंड की या किसी ऐसी चीज़ की ज़रूरत है जिससे आपका फ़ोन ऐसे हॉरिजॉन्टली ले कर जाए, लाए हो जाए थोड़ा एंगल के ऊपर, जैसे ये थोड़ा सा स्लाइटली ऐसे बेंड है या रोटेटेड है। ओके, सो करना क्या है, सिंपली सेटिंग्स में आप देख सकते हो स्टैंड बाय का मोड हमें देखने को मिलता है। ये वाला नया फीचर है, ये हमेशा ऑन ही रहता है बाय डिफ़ॉल्ट। और ये काम कैसे करता है, अगर दोस्तों आपने अपना फ़ोन ऐसे रखा हुआ है ना और आप चार्जिंग लगा लेते हो अपने फ़ोन को जैसे कुछ इस तरीके से, या केबल से चार्ज कर लो चाहे वायरलेसली, तो आपका फ़ोन जो है वो स्टैंड बाय मोड डिटेक्ट करता है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो है स्टैंड बाय मोड डिटेक्ट करके काफ़ी सुंदर सुंदर एनिमेशंस दिखा रहा है।
या थोड़े थीम्स बहुत सुंदर वाली हैं और आप इनमें फ़ोटोज़ सेट कर सकते हो। ये देख सकते हो मेरा फ़ोन जो है मेरी पर्सनल फ़ोटोज़ कुछ इस तरीके से शो कर रहा है और काफ़ी सारे थीम्स हैं, आप इनमें से आपको जो पसंद है आप सेट कर सकते हो। ये है स्टैंड बाय का मोड, मुझे ये बहुत ज़्यादा पसंद आया। सो, अब बात करते हैं चौथी चीज़ की। चौथा फीचर ये है कि दोस्तों आईफोन में नई कॉलिंग स्क्रीन आई है और जो कॉलिंग स्क्रीन है वो बहुत ही शानदार है। जैसे मैं यहाँ फ़ोन लगाता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो चीज़ें हैं ना वो बॉटम में आ गई हैं, पहले मिडल में आती थी। और कॉलिंग स्क्रीन के साथ साथ कॉलिंग स्क्रीन चेंज हुई है, जैसे कि वो मैं आपको दिखाना चाहूँ, स्क्रीनशॉट्स में चलते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो कॉलिंग स्क्रीन भी जो है नई आई है। यहाँ पर जब जब आप पोस्टर सेट करोगे, फ़ोटो पोस्टर, तो आपका जो टेक्स्ट रहेगा वो अब बैकग्राउंड में रहेगा, जो कि यूनिक लुक प्रोवाइड कर रहा है। कैमरास में जो नए फीचर्स आए हैं वो इतनी कुछ ज़्यादा इम्प्रेसिव भी नहीं है, लेकिन काम करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो कैमरा में हमें लेवलर देखने को मिल रहा है। अगर मैं फ़ोन को कुछ स्टेबल करूं तो आप देख सकते हो ये वाइट लाइन जो कि येलो हो रही है, ठीक है, ये ये मिडल वाली वाइट लाइन और येलो लाइन देख सकते हो कुछ इस तरीके से। ये जो आपकी लेवलर फीचर है इससे आपकी फ़ोटो सीधी आएंगी, वो आप इसको यूज़ कर सकते हो। फ़ोटोज़ ऐप में भी काफ़ी सारे चेंजेस हैं और नए फीचर्स हैं। फर्स्ट चेंज मैं आपको बताना चाहूँगा वो ये है कि अगर हम किसी भी फ़ोटो को जूम करते हैं तो हमें वो क्रॉप का शॉर्टकट देती है। ये आप शॉर्टकट से डायरेक्टली आप क्रॉप वाले सेक्शन में पहुंच जाओगे और जितनी आपने जूम की होगी उतनी ही आपकी क्रॉप हो जाएगी फ़ोटो। और दोस्तों नई चीज़ें ये भी हैं कि पहले आपके कैंसिल और डन बटन बॉटम सेक्शन में थे, अब टॉप में चले गए हैं। सो, इस तरीके के आपको नए फीचर्स देखने को मिलेंगे। सो, दोस्तों और मैं आपको आ, अगर मैं आपको बताना चाहूँ iOS 17 के बढ़िया वाले फीचर्स, सो लेट एज्यूम आपके पास कोई फ़ोटो है, लेट एज्यूम मैं ये बिल्ली की फ़ोटो मान लो मैंने ये क्लिक की है या आपको शेयर हुई है। सो अब आपका कैमरा या आपकी फ़ोटोज़ ऐप इतनी ज़्यादा स्मार्ट हो गई है कि आपका जो फ़ोन है ना वो आपको काइंड ऑफ जो नई uh, जो फ़ोटो जो किस कौन सी फ़ोटो है वो आपको दिखाएगा। जैसे ये आपकी फ़ोटोज़ ऐप में किसी कैट की फ़ोटो है तो यहाँ पर आप देख सकते हो नीचे आईफोन ने एक एनिमल शो कर दिया है। इसके ऊपर मैं क्लिक कर दूंगा ना तो यहाँ पर आप देख सकते हो इजिप्शियन इजिप्शियन माओ कुछ इस तरीके से लिखा हुआ है, मतलब ये बिल्ली का नाम बता दिया इसने। सो मैं इसके बारे में और डिटेल्स जान सकता हूँ विकीपीडिया ओपन करके सफारी के ऊपर, यहाँ पर डायरेक्टली जंप हो जाएगा। और ज़रूरी नहीं है सिर्फ ये किसी एनिमल के लिए ही लागू करता है, ये हर एक चीज़ के लिए एक्टिव है। जैसे मान लो मैं किसी लॉन्ड्री स्टिकर की फ़ोटो क्लिक करता हूँ तो मैं उसके ऊपर जो साइंस बने हैं ना उनकी डिटेल जान सकता हूँ। एप्पल ने अपने आईफोन्स को बहुत ही ज़्यादा स्मार्ट बना दिया है इन सब चीज़ों को एनरोल करके।
नए मैं आपको फीचर्स की बात बताऊं और तो अब आईफोन में हमें जो है सफारी ब्राउज़र में प्राइवेट टैब्स को लॉक करने का ऑप्शन देखने को मिल गया है। अभी यहाँ पर आप देख सकते हो, अगर मैं नॉर्मल टैब में हूँ तो अगर मैं प्राइवेट टैब्स में शिफ्ट करना चाहता हूँ तो पहले मेरे को फेस आईडी स्कैन करनी पड़ेगी और फिर जो मेरे प्राइवेट टैब्स ओपन हो जाएंगे। सो, कुछ इस तरीके से ये बाय डिफ़ॉल्ट आपके प्राइवेट टैब्स लॉक होंगे, आप इनको अनलॉक करके एक्सेस कर पाओगे। आई मैसेजिंग में हमें जो है नई स्क्रीन्स या नई यूआईज देखने को मिलेंगी। यहाँ पर आप देख सकते हो फ़ोटोज़, कैमरा, लोकेशंस, ये कुछ काफ़ी स्मूथ सी यूआई है। और ट्रिक ये है कि अगर हमें मान लो फ़ोटोज़ ऐप ओपन करनी है, फ़ोटोज़ किसी को सेंड करनी है, तो हम सिंपली जाएंगे फ़ोटोज़ वाले सेक्शन में प्लस आइकन को क्लिक करने के बाद। लेकिन एक शॉर्टकट है जिससे आप प्लस आइकन को लॉन्ग प्रेस करके रखोगे तो डायरेक्टली फ़ोटोज़ शो हो जाएंगी। सिंपल वे से आप अपनी फ़ोटोज़ वीडियो शेयर कर सकते हो आई मैसेजिंग से। ये आपको क्लीन यूआई कितनी सही लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। फ़ोटोज़ ऐप से एक और ट्रिक आपको लास्ट में फ़ोटो फ़ोटोज़ ऐप की बताना चाहूँगा, वो ये है कि हम किसी भी अब फ़ोटो को एज अ स्टिकर कन्वर्ट कर सकते हैं। सो लेट एज्यूम मेरे पास कोई भी फ़ोटो है, लेट एज्यूम मेरे पास ये फ़ोटो है और इसको मैं लॉन्ग प्रेस करके रखूँगा, इसको हाईलाइट कर दूंगा तो आपको ऐड टू स्टिकर की ऑप्शन देखने को मिल रही है और ये मेरे स्टिकर्स में ऐड हो जाएगा। और मैंने काफ़ी सारे स्टिकर्स बना रखे हैं और आप इन स्टिकर्स के ऊपर इफेक्ट भी लगा सकते हो। आपको इनके ऊपर लॉन्ग प्रेस करके रखना है, ऐड इफेक्ट की ऑप्शन आएगी। यहाँ पर नीचे आपको सारे इफेक्ट्स दिए गए हैं, आप इनमें से कोई सा भी इफेक्ट चूज़ कर सकते हो। सो, कुछ इस तरीके के फीचर्स बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग वाले हैं। आगे आने वाले फीचर्स और भी ज़्यादा बेहतरीन हैं। बस आपको स्टे ट्यून्ड रहना है मेरी इस वीडियो के साथ। चैनल को सब्सक्राइब कर लो अगर अभी तक आप इसने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। सो नेक्स्ट फीचर की बात करूँ तो म्यूज़िक एप्लीकेशन में अब हमें क्रॉस फेड का फीचर देखने को मिलता है। सेटिंग्स में जाओ, म्यूज़िक वाले सेक्शन के ऊपर क्लिक करो, यहाँ पर आपको EQ के ऊपर सॉरी यहाँ पर आपको क्रॉस फेड का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। इसको ऑन कर लो और आप अपनी टाइमिंग सेट कर सकते हो, पाँच सेकंड, दस सेकंड, कितनी ही आपको टाइमिंग्स रखनी है वो आप अपने हिसाब से सेट कर लो। नेक्स्ट जो फीचर है वो मैसेजिंग ऐप से रिगार्डिंग है। दोस्तों काफ़ी बार ऐसा होता है कि हमें ओ टी पीज़ जो आते हैं ना वो ऑफकोर्स वन मिनट के लिए वैल्यूबल रहते हैं। सो वन मिनट के बाद में वो हमारे फ़ोन में ऐसे ही पड़े रहते हैं, उनको हमें यूज़ भी नहीं करना होता है बिकॉज वो वन मिनट के बाद में तो एक्सपायर हो जाता है। तो एप्पल iOS iPhone वालों ने iOS 17 बहुत ही शानदार ट्रिक निकाली है, आपको वो पासवर्ड्स वाले सेक्शन पर जाकर देखने को मिलेगी। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो पासवर्ड्स वाला सेक्शन है, इसके ऊपर क्लिक करो तो यहाँ पर verification codes clean up automatic का ऑप्शन है। जो भी आपकी वेरिफिकेशन कोड्स होंगे, ओ टी पीज़ होंगे, वो ऑटोमेटिकली क्लीन हो जाएंगे। ये जो चीज़ है काफ़ी कमाल की है, मेरे को पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद आई। फेस टाइम वीडियो कॉल में हो अगर आप, तो जब भी आप फेस टाइम वीडियो कॉल कर रहे हो ना, तो अब आपको नए नए ऑगमेंटेड रियलिटी के एनिमेशंस देखने को मिलेंगे। सो फॉर एग्जांपल अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ, एक मैंने स्क्रीनशॉट किया था कुछ इस तरीके से। यहाँ पर आप देख सकते हो लिखा हुआ है, फेस टाइम वीडियो कॉल में था। सो, यहाँ पर लिखा हुआ express yourself with reactions, touch and hold your image to send a reaction like thumbs up और heart. You can also use hand gestures like thumb up, thumbs up. So दोस्तों ये ट्रिक काम ऐसे करती है, let assume मैं वीडियो कॉल में हूँ तो अगर मुझे थम्स अप का स्टिकर सेंड करना है तो मैं ऐसे वीडियो कॉल में थम्स अप दिखाऊंगा तो वो स्टिकर शेयर हो जाएगा। या हार्ट बनाऊंगा, जैसे लोग ऐसे हार्ट ऐसे करके हार्ट बनाते हैं ना, तो कुछ इस तरीके के मैं जेस्चर्स करूंगा दोनों हैंड से, तो मेरे जो स्टिकर्स जो हैं वो थ्री डी ऑगमेंटेड रियलिटी में मेरे पीछे से ऊपर को उड़ेंगे जैसे बलून्स निकलते हैं। सो, बहुत शानदार शानदार फीचर्स ऑफ कोर्स हमें देखने को मिल रहे हैं। यहाँ पर मैं आपको आपके साथ और फीचर्स शेयर करना चाहूँगा। यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने काफ़ी सारे जो हैं लिख रखे हैं। सो, अब जो है नई चीज़ें और कि हमें अपने फ़ोन में स्क्रीन डिस्टेंस का फीचर देखने को मिलता है। इससे हमारी आइज़ प्रोटेक्ट होंगी। एप्पल ने ये इम्प्लीमेंट करके बहुत शानदार काम किया है। इसके लिए आपको सेटिंग्स में जाना है और फिर आपको जाना है आ, स्क्रीन टाइम वाले सेक्शन में। यहाँ स्क्रीन डिस्टेंस का फीचर देखने को मिलेगा, इसको ऑन कर लो बाय डिफ़ॉल्ट। और दोस्तों जब आप लंबे समय तक अपने फ़ोन को काफ़ी करीब से देख रहे होंगे ना, तो आपका आईफोन आपको पॉज कर देगा कि भाई पहले फ़ोन को दूर कर फिर चलूँगा। सो ये फीचर मैंने ऑन तो किया है, लेकिन कभी-कभी अनोइंग लगता है कि कभी-कभी ज़रूरत होती है पास से देखने में, तो वो बोलता है कि भाई दूर कर ले। सो, मैंने बंद नहीं किया कि मेरी ही प्रोटेक्शन के लिए है। सो काइंड ऑफ यूनिक चीज़ है, तो मैंने ऑन करके ही रखी हुई है कि भाई सही चीज़ है, इसको ऑन कर लिया जाए, हमारी ही प्रोटेक्शन कर रहा है हमारा आईफोन, चाहे हमें अनोइंग लगता है। सो नेक्स्ट जो फीचर है वो हमारा है let me see Shazam app के रिगार्डिंग। दोस्तों शज़ाम ऐप्स हम सभी लोग यूज़ करते हैं सॉन्ग्स वगैरह डिटेक्ट करने के लिए। शज़ाम ऐप से नया अपडेट ये है कि हमें अब जो है ये नोटिफिकेशन देगा और नोटिफिकेशन के साथ एनिमेशन भी बहुत सुंदर आ रहा है। आपका क्या मानना है इसके साथ आ, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताओ। लास्ट के जो फीचर्स हैं वो है लाइव मोशन वॉलपेपर्स। अब हम किसी भी लाइव फ़ोटो को एज अ वॉलपेपर सेट कर सकते हैं। iOS 16 में इस चीज़ को बंद कर दिया गया था, लेकिन अब हम फिर से इस चीज़ को रिपीट कर सकते हैं। जैसे मेरे पास ये फ़ोटो है तो मैं इसको as a use as live wallpaper कर सकता हूँ। यहाँ पर ये प्रिपेयर हो रहा है लाइव वॉलपेपर के लिए। सो, यहाँ पर इस चीज़ को ऑन कर दोगे आप तो आपका लाइव वॉलपेपर सेट हो जाएगा। सो, कुछ इस तरीके से आप अपने लाइव वॉलपेपर सेट कर सकते हो। आपको ये iOS 17 के जो मेन मेड hidden features थे आपको ये जानकर कैसे लगे, let let me know the comment section. और अभी तो बहुत सारे hidden features हैं, अगर मैं इस वीडियो को लंबी करूंगा तो मतलब hidden features तो ख़त्म नहीं होंगे, लेकिन ये वीडियो अनलिमिटेड साइज़ की होने वाली है। सो पार्ट्स बनाएंगे, ये है पार्ट वन iPhone 13 सीरीज़ के लिए। सो पार्ट टू के लिए वेट करना। जो जो लोग पार्ट टू का देखना चाहते हो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि भाई पार्ट टू नए फीचर्स लेके आओ, ठीक है जी। So thanks for watching guys, thank you so much. इस वीडियो को देखने के लिए बहुत ज़्यादा शुक्रिया।